Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter six से एग्जांपल टू करेंगे। Write a Pythagorean triplet whose smallest member is eight. एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट लिखिए जिसका सबसे छोटा मेंबर एट होगा। अब पहले तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट को समझ लीजिए। ये बना है पाइथागोरस से। पाइथागोरस एक प्रॉपर्टी होती है जो कि राइट ट्रायंगल के अंदर लगती है। उसके अंदर जो सबसे बड़ी ये साइड होती है इसे हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, और बाकी ये जो दो साइड्स हैं इनमें से कोई एक बेस हो सकती है और एक परपेंडिकुलर हो सकती है। तो जैसे कि कोई ट्रायंगल है, उसकी एक साइड थ्री है और एक ये फोर है, तो इसका ये जो हाइपोटेन्यूज होगी ना ये फाइव होगी। इनके बीच में रिलेशन क्या होता है कि ये परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर बराबर होता है हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर। जब आप इसी चीज़ को इसमें अप्लाई करोगे तो थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, ये आगे पीछे हो सकते हैं परपेंडिकुलर और बेस। अभी ये ज़मीन पे टिका हुआ है तो ये बेस हो गया, अगर मैं यहाँ से इसे देखूं तो ये बेस हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, तो ये होगा फाइव स्क्वायर के बराबर। देख लीजिए थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है। नाइन और सिक्सटीन हो गया है ट्वेंटी फाइव और यहाँ भी ये ट्वेंटी फाइव के बराबर हो गया। तो ये जो तीन नंबर्स है ना, थ्री, फोर और फाइव, ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। इसी तरह से पाइथागोरियन ट्रिपलेट आपको निकालने हैं जहां पे सबसे छोटा मेंबर चाहिए आपको एट। अब पाइथागोरियन ट्रिपलेट निकालने की फॉर्म होती है, जनरल फॉर्म जिसे हम बोलते हैं, तो वो जनरल फॉर्म को पहले देखिए कि ये क्या होती है। ये जो तीन मेंबर्स होते हैं ना, इनकी जनरल फॉर्म है ये। एक मेंबर इसमें टू एम होता है, एक member m square minus one होता है और एक मेंबर इसमें एम स्क्वायर प्लस वन होता है। ये तीन मेंबर्स होते हैं। अब अगर इसमें हमें m की वैल्यू पता चल जाए तो m की वैल्यू को हम इनमें पुट करके और पाइथागोरियन ट्रिपलेट बना लेते हैं। अब यहाँ क्वेश्चन में कह रहा है whose smallest member is eight, यानी एक मेंबर जो है ना, जो सबसे छोटा मेंबर है वो इसका एट होना चाहिए। यानी या तो ये टू एम ये बराबर एट होगा, या एम स्क्वायर माइनस वन ये बराबर एट होगा, या एम स्क्वायर प्लस वन ये बराबर एट होगा। अब देखिए इसमें जो एम स्क्वायर प्लस वन है ना, ये सबसे बड़ा है, इस बात को समझिए। यहाँ पे टू एम है और एम स्क्वायर माइनस वन है, इन दोनों में से कोई भी बड़ा हो सकता है, कोई भी छोटा हो सकता है, डिपेंड करता है एम की वैल्यू के ऊपर। लेकिन एम स्क्वायर प्लस वन ये तो सबसे बड़ा इसमें होगा, ये पक्की बात है। अब यहाँ पे एट चाहिए सबसे छोटा मेंबर एक, तो हम बारी बारी से पुट करेंगे और देखेंगे ट्रिपलेट निकाल के कि क्या एट सबसे छोटा आ रहा है। तो मैं आपको पहले एम स्क्वायर माइनस वन इसे एट के बराबर पुट करके दिखाता हूँ। एम स्क्वायर माइनस वन को मैं एट के बराबर ले लेता हूँ।
तो एम स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी eight plus one, m square हो गया है नाइन, और सिर्फ एम की वैल्यू निकाल ले तो ये नाइन का स्क्वायर रूट हो जाता है। नाइन का स्क्वायर रूट करेंगे तो नाइन बनता है थ्री इंटू थ्री से, तो तीन का एक बाहर आ जाएगा। एम की वैल्यू आ गई है थ्री, एम की वैल्यू थ्री आ गई है। अब इस एम की वैल्यू को इन बाकी दो मेंबर्स के अंदर पुट करके देखते हैं, ये जो है, तो टू एम के अंदर मैं एम की वैल्यू पुट करता हूँ तो टू थ्री ज़ार ये हो गया है सिक्स, और ये वाला दूसरा जो इसमें तीसरा मेंबर है एम स्क्वायर प्लस वन के अंदर मैं एम की वैल्यू पुट करता हूँ तो एम की जगह थ्री भरना है, थ्री का स्क्वायर प्लस वन यानी थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन और ये हो गया टेन। अब आपको यहाँ पे तीन नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे, ये तीनों पाइथागोरियन ट्रिपलेट ही हैं। एक तो ये एट जो हमने शुरू में माना, ये एक मेंबर हो गया, एक मेंबर ये टू एम, ये एक मेंबर है, और तीसरा मेंबर ये रहा टेन। तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट बनी सिक्स, एट और टेन। ये एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट है जिसमें सबसे छोटा मेंबर यहाँ पे सिक्स आ रहा है, एट तो नहीं आ रहा ना, it means ये तो हम नहीं करेंगे, ये हमारा आंसर नहीं हुआ। यानी ये जो हमने माना है एम स्क्वायर माइनस वन, ये हमने गलत ले लिया, इससे हमारा पाइथागोरियन ट्रिपलेट तो आ रहा है लेकिन सबसे छोटा मेंबर एट आना चाहिए, वो नहीं आ रहा है। अब हम टू एम को एट के बराबर रख लेंगे, तो टू एम को एट के बराबर रखेंगे, ये टू एम को एट के बराबर रखते हैं तो यहाँ से एम की वैल्यू कुछ और आ जाएगी, एट बाय टू, एम की वैल्यू आ गई है फोर। अब इस एम की वैल्यू को हम इन बाकी दो में पुट करेंगे, ये जो दो मेंबर्स हैं एम स्क्वायर माइनस वन, तो फोर का स्क्वायर माइनस वन, फोर का स्क्वायर यानी कि four into four minus one, sixteen हो गया, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन और माइनस वन किया तो फिफ्टीन हो गया। तीसरा मेंबर है एम स्क्वायर प्लस वन यानी four square plus one, four का स्क्वायर यानी फोर फोर ज़ार और ये प्लस वन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस वन और ये हो गया सेवनटीन। अब ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये तीन पाइथागोरन ट्रिपलेट हैं। एक तो टू एम ही हो गया, एट के बराबर एक मेंबर तो ये हो गया, एम स्क्वायर माइनस वन ये दूसरा मेंबर हो गया fifteen, m square plus one ये तीसरा मेंबर हो गया सेवनटीन। तो पाइथागोरन ट्रिपलेट बन गया है एट, फिफ्टीन और सेवनटीन। अब इस ट्रिपलेट के अंदर आप देख पा रहे होगे कि जो सबसे छोटा मेंबर है ना वो एट है। It means कि ये आपका आंसर है। तो ये हुआ आंसर।
ये मैंने जो करके दिखाया है आपको शुरू में, ये इसीलिए करके दिखाया ताकि आपको ये जो डाउट है ना, ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए कि जो छोटे मेंबर्स होते हैं वो इन दोनों में से कोई हो सकता है एक। तो अगर आप शुरू में ही ये टू एम ले लेते और आपके आंसर्स ये आ जाते तो फिर आपको ये चीज़ दोहराने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन अगर आपने शुरू में ये ले लिया एम स्क्वायर माइनस वन और फिर देखा कि ट्रिपलेट जो आ रहे हैं सबसे छोटा एट नहीं आ रहा है, तो फिर आप टू एम को एट के बराबर लेके इसके मेंबर्स निकालोगे तो दिख जाएगा कि एट इसमें सबसे छोटा आ रहा है। इस तरह से पाइथागोरन ट्रिपलेट निकाले जाते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में ये ज़रूर आता है। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।